तो दोस्तों नमस्कार, Profit Guru channel में ही एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों SEBI आपको पता है मार्केट का रेगुलेटर है, वो मार्केट की हर कंपनी के ऊपर क्या करता है, ध्यान रखता है। कोई कंपनी में मैनिपुलेट तो नहीं हो रहा है, कुछ में धोखाधड़ी तो नहीं हो रही है, मतलब पूरी चीज़ का वो ध्यान रख के चलता है। और दोस्तों कुछ गलत कदम अगर दिखता है किस कंपनी में तो वहाँ पर वो कुछ ना कुछ दोस्तों अपना नियम लगाता है। तो ऐसे ही कुछ एक कंपनी के ऊपर देखने को मिल रहा है जिनके मालिक को क्या कर दिया गया है, बैन कर दिया गया है, और साथ में जो प्रमोटर्स है उनको भी बैन कर दिया गया है उस कंपनी में कुछ भी एक्टिविटी करने से। ठीक है, तो ये उस कंपनी के शेयर होल्डर के लिए बहुत बड़ी नेगेटिव न्यूज़ है और स्टॉक में गिरावट भी हमें देखने को मिली है। अब आप देखोगे ना इस कंपनी का परफॉर्मेंस तो डेफिनेटली दोस्तों क्या देखने को मिलेगा, आपको परेशान होते देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर दोस्तों ये एक नॉलेजेबल वीडियो मैं आप लोगों के लिए बना रहा हूँ। क्यों? क्योंकि सबसे ज़्यादा ऐसे सिचुएशन में रिटेल इन्वेस्टर फंसते हैं। ठीक है, तो रिटेल इन्वेस्टर है ना, जैसे कि मैं और आप, जो ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा आपको बहुत कुछ चीज़ें यहाँ पर सीखने को मिलेगी। तो चलिए वीडियो को फटाफट स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक ही चीज़ मैं आपको बोलने वाला हूँ, अगर आपने चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करिए, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार का धमाकेदार अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम उस कंपनी की फंडामेंटल कंडीशन देखते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, आपको यह कंपनी एनएसई बीएसई दोनों पे लिस्टेड मिलेगी। 926 करोड़ की यह कंपनी है। ठीक है, प्राइस है दोस्तों इसका तीन रुपये पैंतीस पैसे के आसपास। ये एक पेनी स्टॉक है, फेस वैल्यू भी पाँच रुपये के आसपास के। P earning ratio, return on employ, return on equity, book value कुछ नहीं सही है। ठीक है, बस दो ही चीज़ हमें देखने को मिल रही है। तो कंपनी की सिचुएशन पहले से बेकार है, लेकिन रिटेल इन्वेस्टर क्या ढूंढता है, मार्केट में आता है एक हज़ार रुपये लेके, दस हज़ार रुपये, एक लाख लेके। वो ये सोचता है मैं ऐसे छोटे स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करूं और वो बढ़ जाएगा और मैं प्रॉफिट बुक करके निकल जाऊंगा। लेकिन गलती क्या करता है, इन्वेस्टमेंट कर देता है, पूरा पैसा लगा देता है और वो स्टॉक वहाँ से तस से मस नहीं होता। हाँ, दो महीने बाद तो वो, वो गिरने भी लगता है, क्योंकि ऐसा कुछ नेगेटिव न्यूज़ आ जाता है। तो, तो उस समय रिटेल इन्वेस्टर क्या करे, उसके हाथ में कुछ भी नहीं रहता है, उसके हाथ में लॉस दिखता है तो या तो वो पोजीशन को होल्ड करके बैठेगा या वो लॉस बुक करके निकल जाएगा। ये दो सिचुएशन के अलावा उसके पास कुछ नहीं रहेगा। तो इससे अच्छा दोस्तों ये है कि ऐसे स्टॉक में हम इन्वेस्टमेंट ही नहीं करें तो हमारे लिए बहुत अच्छी बात रहेगी। अब इसको कैसे पहचानें, आप खुद देख सकते हो, यहाँ पर कुछ दम नहीं दिखा, टेक्निकल पे भी पूरे डीएमए तोड़ के नीचे ट्रेड कर रही है। ठीक है, साथ में देख सकते हो पॉजिटिव क्वालिटी कुछ भी नहीं है, नेगेटिव क्वालिटी में कंपनी का लो इंटरेस्ट कवर रेशियो है, साथ में दोस्तों जो डिलीवर कंपनी का जो पुअर सेल्स ग्रोथ है वो बहुत नीचे है, प्रमोटर्स की होल्डिंग बहुत कम है।
उसके बाद लाइबिलिटीज़ अगर देखेंगे कंपनी के ऊपर बहुत ही खतरनाक है, ठीक है। उसके बाद कंपनी का जो डेप्ट इंप्रूवमेंट है वो भी कहाँ से कहाँ होता है आप देख सकते हो। उसके बाद आप देखेंगे तो प्रमोटर्स का जो लास्ट तीन साल का परफॉर्मेंस है आप देख सकते हो, उन्होंने कितनी कंडीशन से अपनी होल्डिंग कम की है। उसके साथ ही देखेंगे क्वार्टरली रिजल्ट, क्वार्टरली रिजल्ट पे आप फोकस कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा दिसंबर क्वार्टर में 146 करोड़ का सेल्स, ठीक है, और 1646 करोड़ का ऑपरेटिंग लॉस, ठीक है। ऑपरेटिंग जो प्रॉफिट रहता है और जो नेट प्रॉफिट रहता है उसमें सोलह सौ नवासी करोड़ का लॉस, ठीक है। कंपनी की कंडीशन बेकार। पूरे साल भर का परफॉर्मेंस भी अगर आप देखेंगे ना तो 2010 में कंपनी ने 2010 में पूरे साल भर में इक्कीस हज़ार चार सौ छियानवे करोड़ की सेल्स की थी, ठीक है। आज वही सेल्स ग्रोथ मात्र 760 करोड़ पे ही रह गई है मात्र, ठीक है। 5000 करोड़ रुपए का क्या हुआ है, लॉस हुआ है। यहाँ पर 32,000 करोड़ का लॉस हुआ था दोस्तों मार्च 2020 में। नेट, नेट अगर नेट लॉस की अगर मैं बात करता हूँ तो देखिए 5,791 करोड़ का लॉस। पूरी कंडीशन इस कंपनी की बिगड़ी हुई है, आप देख सकते हो। लेकिन स्टॉक का प्रॉफिट देखिए, यहाँ पर पूरी नेगेटिव आपको दिखेगी, कंपनी कितने पानी में, ठीक है। लेकिन स्टॉक प्रॉफिट ग्रोथ देखिए, प्रॉफिट ग्रोथ देखिए कंपनी की 21 परसेंट, ग्यारह परसेंट ये दिख रही है। स्टॉक का मूवमेंट देखिए, लास्ट एक साल में छियासी परसेंट का इसने रिटर्न दिया है। आपके एक रुपये को छियासी रुपये इसने बना दिया है। तो कौन रिटेल इन्वेस्टर पीछे रहेगा इन्वेस्टमेंट करने में? ऐसा अगर उनको दिखेगा तो डेफिनेटली वो तो इन्वेस्टमेंट करने जाएंगे ना, लेकिन वो यहाँ पर ये चीज़ नहीं देखते, वो बस ये देखते कि यार इसने एक साल में इतना रिटर्न दिया है तो आने वाले एक साल में और इतना रिटर्न दे सकता है, ठीक है। इससे ही जाके उनकी सिचुएशन बिगड़ती है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर आपको और भी कुछ खेल दिखाता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर भी आपके लिए बहुत सीखने वाली बात है। देखिए मार्च 19 क्वार्टर में प्रमोटर्स के पास बाईस परसेंट की हिस्सेदारी थी, ठीक है। सितंबर में ये हिस्सेदारी दोस्तों कम हो गई, मार्च 20 में और कम हो गई, ठीक है। उसके साथ ही अगर आप देखेंगे ना तो ऐसे ऐसे करके क्या हुआ कंपनी का दोस्तों, जो ये आप बोल सकते हो कि जो सिचुएशन है वो पूरी तरीके से कम होती चली गई, ठीक है। और उसके बाद अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर दोस्तों क्या है, अब देखिए जैसे जैसे प्रमोटर्स ने स्टेक कम किया तो कौन ने बढ़ाया, रिटेल इन्वेस्टर ने। देखिए रिटेल इन्वेस्टर कहां से कहां पहुंच गए, अट्ठावन परसेंट का उनका स्टेक था, वो पहुंच गए नवासी परसेंट पे, नवासी भी नहीं नवासी दशमलव इक्कीस पे पहुंच गए, आप देख सकते हो। तो ये कौन है, ये दोस्तों रिटेल इन्वेस्टर ही है जो दोस्तों इस प्रकार का सिचुएशन को होल्ड करते हैं, ठीक है। मतलब ऐसे स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना पसंद करते हैं। अब वो क्या करेंगे जब ऐसी न्यूज़ आ जाएगी, लॉस बुक करेंगे या तो दोस्तों होल्ड करके बैठेंगे, ठीक है। तो हम किस कंपनी की बात कर रहे हैं हम वो आपको बता देते हैं। हम रिलायंस कम्युनिकेशन लिमिटेड की बात करें, जिसे हम आरकॉम के नाम से जानते हैं, ठीक है। अब चलिए इसका हम और भी परफॉर्मेंस देखते हैं।
अब यहाँ पर आप देख सकते हो, हम एक और कंपनी की बात करेंगे, ये भी दोस्तों उन्हीं की कंपनी है, ठीक है, रिलायंस होम फाइनेंस लिमिटेड। इसमें भी ऐसा ही खेल देखने को मिला, ये भी चार, चार रुपये नब्बे पैसे के आसपास है। इस कंपनी की कंडीशन भी आप देख सकते हो, सेम उसी तरीके से गुजर रही है जिस प्रकार से मैंने आरकॉम का परफॉर्मेंस आपको दिखाया। ये देखिए कंपनी का लॉस कैसा है, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो सालाना तौर का परफॉर्मेंस भी कंपनी का लॉस कैसा है, ठीक है। साथ में अगर आप देखेंगे प्रमोटे, प्रमोटर्स का होल्डिंग, तो आप देख सकते हो कि जब प्रमोटर्स का होल्ड, अ, मतलब इन्वेस्ट मतलब है, देखिए चौहत्तर परसेंट का स्टेक था, ये स्टेक प्रमोटर्स ने दोस्तों उनचास परसेंट पे लेके आ गए। इन्होंने कोई ने स्टेक नहीं बढ़ाया, ना डीआईआई ने, ना एफआईआई ने, ना गवर्नमेंट ने, लेकिन फंसे कौन? चौदह इकतालीस से रिटेल इन्वेस्टर कहाँ पर आ गए? छियालीस साठ पे, ठीक है, छियालीस इकसठ पे, छियालीस छियालीस पे, उसके बाद दोस्तों छियालीस सड़सठ पे। ऊपर दोस्तों खाली प्रमोटर्स अपने स्टेक कम कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन नीचे कौन बढ़ा रहा है? रिटेल इन्वेस्टर। तो दोस्तों इसके लिए ही तो इनकी कंडीशन ख़राब होती है, जिसके लिए ही रिटेल इन्वेस्टर लॉस करते हैं। और प्रॉफिट कौन निकालता है? जो बड़े-बड़े दिग्गज इन्वेस्टर रहते हैं लाइक डीआईआई और एफआईआई। रिटेल इन्वेस्टर लॉस करेगा ऐसे स्टॉक में और वो प्रॉफिट बुक करके चले जाएंगे, ठीक है। तो इस कंपनी भी, ये कंपनी भी आ रही है, खैर वो तो सभी कंपनी आ रही है जितनी भी है रिलायंस के, रिलायंस कम्युनिकेशन के साथ, क्योंकि न्यूज़ भी आप देख सकते हो। अब देखिए ए बी पी न्यूज़ की साइट के ऊपर लाया हूँ, सेबी एक्शन, सेबी ने अनिल अंबानी और उनकी इस कंपनी को बाजार से किया बैन, लगा झटका, ठीक है। उसके साथ ही अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो न्यूज़ है ये हमें कल का ही देखने को मिल रहा है। बाद मतलब सेबी, सेबी का पूरा नाम दिया हुआ है। सेबी ने रिलायंस होम फाइनेंस लिमिटेड जो मैंने आपको बताई है और इसके मालिक उद्योगपति अनिल अंबानी को प्रतिभूति बाजार से प्रतिबंध कर दिया है। सेबी ने यह फैसला कंपनी से संबंधित कथित धोखाधड़ी गतिविधियों के लिए, के लिए ये सजा के तौर पर उठाया है। देखिए कंपनी के अंदर धोखाधड़ी क्या, कंपनी के अंदर दोस्तों इनडायरेक्ट पैसा नहीं आ रहा है, कंपनी के अंदर पैसा ऐसा घुमा के लाया जा रहा है। अब ये पैसा कहाँ से घुमा के लाया जा रहा है दोस्तों, सेबी को जब इसका पता नहीं चलेगा, ये एक धोखाधड़ी है, तो डेफिनेटली दोस्तों क्या होगा, आपको तो यहाँ पर बैन किया जाएगा। अब ये पैसा अगर आ जाता कंपनी के अंदर, ठीक है, कंपनी इससे क्या होती, कंपनी इससे चलने लगती धीरे धीरे, तो स्टॉक में मोमेंटम आता। लेकिन जब इसका फिर से बाहर पता चलता तो स्टॉक क्या होता, नीचे आ जाता, जिससे रिटेल इन्वेस्टर फिर फंसते। खैर फंसे तो अभी भी है, लेकिन जब ज़्यादा बुरी तरीके से फंसते। सेबी का जो कड़ा एक्शन इन तीनों लोगों पर भी है। देखिए इसके अलावा सेबी ने तीन और व्यक्तियों पर, अ, सख्ती दिखाई है, उन्हें शेयर बाजार से बैन कर दिया है। इन तीन लोगों में से अमित बापना, रविंद्र साधुकर और पी के आर शाह के नाम है। इन पर भी कंपनी से संबंधित कथित धोखाधड़ी गतिविधियों का आरोप लगा है।
SEBI ने अपने आदेश में क्या कहा? शेयर बाजार नियम SEBI ने अपने अंतिम आदेश में कहा, इकाइयों के को SEBI के साथ पंजीकृत किसी भी माध्यम, किसी भी सूचीबद्ध सार्वजनिक कंपनी या किसी भी सार्वजनिक कंपनी के कार्यवाही निदेशकों प्रबंधों के साथ खुद को संबंध करने पर रोक लगा दी गई है। ठीक है, मतलब इन पे ये कंपनी में मतलब प्रमोटर्स और कंपनी के जो मालिक है वो कंपनी के अंदर कुछ भी गतिविधि नहीं कर पाएंगे, मतलब कुछ भी एक्टिविटी नहीं कर पाएंगे। जो पूंजी जुटाने का इरादा रखते हैं यह पाबंदी अगले आदेश तक लिए जाएंगे। खैर अभी आदेश कितने दिनों तक रह सकता है, एक महीने, दो महीने, तीन महीने, ये किसी को नहीं पता है। अब आपको पता है कि रिलायंस ग्रुप कितना बड़ा है। अब रिलायंस ग्रुप में दोस्तों दो भाग हो चुके हैं, एक इधर मुकेश अंबानी जी है, एक इधर दोस्तों अनिल अंबानी जी है। अनिल अंबानी की दोस्तों मार्केट में बहुत सारी कंपनी है, लेकिन वो पूरी तरीके से ख़त्म हो चुके हैं, आपको पता है। ठीक है, तो दोस्तों मैं यही बोलूँगा कि रिलायंस जो अनिल अंबानी जी की है, उनकी कंपनी जितनी भी मार्केट में पैनी है या दोस्तों बड़े लेवल पे भी ट्रेड कर रही है, आप लोगों को क्या करना है, उन कंपनियों से दोस्तों पीछे हट के रहना है। ठीक है, तो ये है इन कंपनियों के बारे में परफॉर्मेंस भी देखता हूँ मैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हो स्टॉक में दो परसेंट की गिरा, गिरावट है रिलायंस होम फाइनेंस लिमिटेड में। लास्ट पाँच दिन में भी आठ साढ़े आठ परसेंट गिर चुका है। लास्ट एक महीने में सत्रह परसेंट ये स्टॉक गिर चुका है। लास्ट छः महीने में उनतीस तैंतीस परसेंट का रिटर्न दिया है इस स्टॉक ने। लास्ट एक साल में भी आप देख सकते हो एक सौ पंद्रह परसेंट स्टॉक भागा हुआ है। लास्ट पाँच साल में गिरा हुआ है। उसके साथ ही ओवरऑल का परफॉर्मेंस अगर देखेंगे तो ये कंपनी मार्केट में 2017 से आई थी, देन उसके बाद कंडीशन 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 पूरी बेकार। लेकिन लास्ट एक साल में आप देख सकते हो कि ऑपरेटर भी कितना गेम शानदार खेलते हैं, भगाते हैं फिर गिराते हैं, फिर भगाते हैं फिर गिराते हैं, फिर भगाते हैं फिर गिराते हैं, फिर इतना भगाते हैं फिर इतना गिराते हैं, फिर भगाते हैं फिर गिराते हैं, फिर इतना भगाते हैं, <coughs> अब फिर से ये गिरने लगी है। मतलब रिटेल इन्वेस्टर की दोस्तों कोई वैल्यू मार्केट में नहीं है। अब ये वैल्यू खुद अपने हाथ से बिगाड़ते हैं। अगर आप खुद दोस्तों सही डिसीजन अगर लोगे, इससे अच्छी अच्छी कंपनियां मार्केट में दोस्तों, अगर आप उनमें इन्वेस्टमेंट करके पैसा बनाना चाहते हो, ठीक है, तो उनमें इन्वेस्टमेंट करिए, इनमें बिल्कुल भी इन्वेस्टमेंट मत करिए। ठीक है, धोखाधड़ी कभी भी आप लोगों के सामने हो सकती है इसी प्रकार की कंपनियों में। अब देखिए हो चुकी है, अब आपके पास कुछ भी सिचुएशन नहीं है। ठीक है, तो संभल के रहिएगा। मैं आप लोगों को एक बार फिर से अपडेट कर रहा हूँ। ये एक नॉलेजेबल वीडियो था, तो प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार का अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।